जय माता दी। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। सात अक्टूबर से नवरात्रि प्रारंभ हो रहे हैं और सात अक्टूबर से ही नौ राशियों का भाग्य सबसे ज्यादा शुभ है। नौ राशियां विशेष ही भाग्यशाली हैं। विस्तार से मैं आपको सभी राशियों की जानकारी दे रहा हूं। जो भी चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब करें, बगल में बेल आइकन बटन को दबा दें मेरी हर वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए। दोस्तों, नवरात्रि में बहुत ही अच्छा योग बन रहा है। शारदीय नवरात्रि प्रारंभ होने वाले हैं और सात अक्टूबर से लेकर के दिसंबर तक का राशि फल बताऊंगा सभी राशि वालों का, और कौन सी राशि ज्यादा भाग्यशाली है ये भी आपको जानकारी प्राप्त होगी। mesh Rashi, मंगल की दृष्टि रहने से उत्साह एवं सौभाग्य में वृद्धि होगी, धनागमन के साधनों में वृद्धि होगी। सत्रह से सूर्य की उच्च दृष्टि इसके ऊपर पड़ने से पुत्र धन प्राप्ति के योग बन जाएंगे, किसी नवीन कार्य की योजना भी बनेगी। यानी सत्रह अक्टूबर से आपका समय ज्यादा अच्छा रहेगा mesh Rashi वालों का। सात अक्टूबर से ही आपका भाग्योदय हो जाएगा। माता रानी की प्रतिदिन आप पूजा करें, नए कार्य बनने शुरू हो जाएंगे, सौभाग्य और धन की प्राप्ति होगी, हर प्रकार के कार्य बनने आपके शुरू हो जाएंगे। नवंबर में राशि स्वामी मंगल एवं सूर्य बुध की दृष्टि रहने से मान सम्मान में वृद्धि, प्रतिष्ठा, उच्च लोगों के साथ संपर्क, दाम्पत्य जीवन में सुख, उत्साह, सहयोग, सुख साधनों की अधिकता रहेगी। यानी एक प्रकार से कह सकते हैं mesh Rashi भाग्यशालियों में से एक राशि है। दूसरी जो राशि है वह है vrashabh rashi. शुक्र समसप्त केतु युक्त रहने से किसी विशिष्ट व्यक्ति के सहयोग से कोई बिगड़ा काम बनेगा। परिवार में शुभ मंगल कार्य भी संपन्न होंगे। अकस्मात धन लाभ होगा, परंतु दाम्पत्य जीवन में कुछ अनबन हो सकती है क्योंकि राहु का गोचर आपके ऊपर है, तो विशेष सावधानी आपको बरतनी है। नवंबर के महीने में शुक्र अष्टमत रहने से स्वास्थ्य कष्ट, पेट विकार आदि के कारण परेशानी हो सकती है। बनते कार्यों में विघ्न एवं विलंब पैदा हो सकते हैं। आय के साधनों में भी अड़चन आ सकती है। तो नवंबर का महीना आपको विशेष रूप से सावधानी पूर्वक बिताना है। दिसंबर अठारह तक शुक्र भाग्य स्थान में शनि युक्त संचार करने से भाग्यवश आय के साधन बनते रहेंगे। कुछ बिगड़े कार्य भी बनने शुरू हो जाएंगे। उन्नीस से शुक्र वक्री रहने से कारोबार एवं घरेलू परिस्थितियों में अचानक परिवर्तन होगा और पेचीदा हालात भी बनेंगे। तीसरी जो राशि है वह है Mithun Rashi. वक्री एवं मार्गी अवस्था में बुध चतुर्थ यानी चतुर्थ भाव में संचार करने से पराक्रम में वृद्धि, धर्म स्थान की ओर आपका रुझान होगा, आपके परिवर्तन होगा, परिवार में खुशी के अवसर प्राप्त होंगे। शनि की ढैया के कारण कुछ कार्यों में आपको परेशानी आ सकती है, तो भगवान शिव और शनिदेव की आराधना करते रहें, माता दुर्गा की आराधना करें। अधिकांश समय व्यापार व क्रय विक्रय के कार्यों में व्यतीत होगा नवंबर के महीने में, किंतु शनि की ढैया से कार्य क्षेत्र व व्यवसाय में संघर्ष हो सकता है। 21 से बुध छठे केतु युक्त होने से संतान संबंधित चिंता भी आपको हो सकती है, यानी 21 नवंबर के बाद में आपको विशेष ध्यान रखना है। पूजा पाठ पर आपको विशेष रूप से ध्यान देना है। कर्क राशि, कर्क राशि का योग बहुत ही अच्छा है। महाश्रम से हालत कुछ सही रहेंगे, लेकिन 17 अक्टूबर से चतुर्थ नीचे सूर्य पर शनि की दृष्टि आपके कारोबार में उतार चढ़ाव ला सकती है। 20 तक गुरु की उच्च दृष्टि रहने से 20 नवंबर तक गृह में मंगल कार्य एवं धार्मिक कार्य संपन्न होंगे। नए नए मित्रों से मेल मिलाप होगा, मान सम्मान बढ़ेगा। परिवार में सुखद माहौल होते हुए भी संतान संबंधित चिंता रह सकती है। तो विशेष रूप से आपको ध्यान रखना है कि सूर्य नीच की दृष्टि आपके ऊपर रहेगी, शनि की दृष्टि रहेगी, हालांकि गुरु की दृष्टि आपके लिए शुभ है। सिंह राशि, अक्टूबर के महीने में बहुत ही अच्छे योग हैं। शुरुआत में धन का लाभ, संतान सुख प्राप्ति होगी, लेकिन 17 अक्टूबर से वही नीच सूर्य की दृष्टि रहने से कार्यों में परेशानी आएगी, लेकिन नवंबर का महीना और दिसंबर का आपके लिए शुभ रहेंगे। 15 दिसंबर से आपको ज्यादा विशेष लाभ मिलने वाला है। साथ ही कन्या राशि, बकरी बुध पुनः कन्या स्व राशि में सूर्य युक्त होने से आरंभ में आराम कम व संघर्ष अधिक रहेगा। 18 से बुध मार्ग होने से धन लाभ, उन्नति के अवसर प्राप्त होंगे। नौकरी एवं व्यवसाय में उन्नति के मार्ग प्रशस्त होंगे। किसी प्रिय व्यक्ति से संबंध भी बढ़ेंगे। नवंबर में बुध 20 तक द्वितीयस्थ होने से बिगड़े कार्यों में सुधार, धन लाभ, संतान का लाभ, 20 के बाद भी मिश्रित फल मिलेंगे। अत्यधिक परिश्रम करने पर भी आपको लाभ मिलेगा। निकट बंधुओं से कुछ तनाव हो सकता है। वही दिसंबर का महीना आपके लिए शुभ कार्य और शुभ समय लेकर के आने वाला है। तुला राशि, अक्टूबर में किए गए प्रयासों में फलीभूत होंगे। परिवार में शुभ एवं धार्मिक कार्यों पर खर्च होगा। संतान संबंधित चिंता दूर होगी। परिवार में मतभेद दूर होगा। गुप्त चिंताएं बन सकती हैं। धन का लाभ भी आपको मिलना शुरू हो जाएगा। नवंबर के महीने में शुक्र तृतीय भाव में रहने से पराक्रम एवं पुरुषार्थ में वृद्धि होगी। निर्वाह योग आय के साधन बनते रहेंगे। गत किए गए प्रयासों में सफलताएं मिलेंगी। धन का लाभ व संतान का लाभ भी आपको मिलेगा। दिसंबर का महीना भी आपके लिए विशेष शुभ रहने वाला है। शुक्र शनि युक्त चतुर्थ संचार करने से सर्विस एवं व्यवसाय में संघर्ष रह सकते हैं। भागदौड़ भी आपकी किसी कार्य को लेकर के हो सकती है। परिवार को संभाल करके आपको रखना है और विशेष सावधानी पूर्वक आपको कार्य करने हैं। वृश्चिक राशि, नवीन कार्य की योजना बनेगी। अवसर होंगे। धन लाभ, संतान का लाभ, जमीन क्रय विक्रय की संभावना बढ़ेगी। बारह में सूर्य शनि पर दृष्टि रहने से परिवार में खर्चों की अधिकता भी बढ़ेगी।
नवंबर का महीना आपके लिए जितना परेशानी भरा है उतना ही लाभप्रद भी रहने वाला है। 16 नवंबर के बाद सूर्य होने से मानसिक तनाव व कुछ विपरीत परिस्थितियां भी आपके सामने आ सकती हैं, इसलिए विशेष रूप से ध्यान रखना है। 15 दिसंबर से मंगल इसी राशि में होने से स्वास्थ्य में सुधार होगा, बिगड़े हुए कार्य बनने शुरू हो जाएंगे। धनु राशि वालों को भी काफी सफलताएं मिलेंगी, आपके नवीन कार्य होंगे। आलस को आपको छोड़ देना है, अकस्मात धन का लाभ मिलेगा, अकस्मात कोई कार्य में रुकावट भी आ सकती है, लेकिन नवंबर का महीना आपके लिए बहुत ही शुभ रहने वाला है। नवंबर और दिसंबर का महीना आपके लिए धनु राशि वालों के लिए विशेष शुभ रहने वाला है। वहीं मकर राशि वालों के लिए भी असमंजस भरे रहेगा। कुछ कार्यों में आपको सफलताएं मिलेंगी और कुछ कार्य ऐसे हैं जिनमें आपको विशेष सावधानी रखनी होगी। क्यों? आपके 22 अक्टूबर के बाद समय आपका थोड़ा सा असमंजस भरा रहेगा। 20 नवंबर के बाद में आपका समय सही शुरू होगा। मीन राशि का समय भी अच्छा रहेगा, लेकिन ध्यान रखें कहीं पैसा ना लगाएं। धन का लाभ मिलेगा, संतान का सुख भी मिलेगा और आपका अपमान भी किसी कार्य को लेकर के हो सकता है, किसी बात को ले सक, हो सकता है। तो भगवान की पूजा पाठ पर आपको विशेष ध्यान देना है और पैसा कहीं भी नहीं लगाना है, तो विशेष सावधानी आपको बरतनी है। कुंभ राशि वालों का योग अच्छा है, मान सम्मान, धन का लाभ, सरकारी क्षेत्रों से सफलता, स्वास्थ्य में भी विशेष लाभ मिलेगा। वही परिवार वालों का सहयोग मिलेगा, किसी नए कार्य की योजना भी बनेगी और भाग्य भी आपका साथ देगा, साथ ही परिवार वालों का भी सहयोग आपको प्राप्त होगा। तो लगभग 9 राशियां हैं जिनका योग अच्छा है, बाकी 3 राशियां ऐसी हैं जिनको विशेष रूप से सावधानी बरतनी है। तो सभी राशि वालों की जानकारी मैंने आपको दी है, विस्तार से आपने सुना है। अगर ज्यादा विस्तार से मैं आपको जानकारी देता तो लंबी वीडियो बहुत लंबी हो जाती, इसलिए मैंने मेन मेन बातें आपको बताई हैं। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और पूजा पाठ पर विशेष ध्यान दें। कुछ सफलताएं भी हैं तो कुछ।